जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। स्वागत करता हूं आपके अपने ही वह के यूट्यूब चैनल prediction raja में। दोस्तों अभी हम बात करने वाले हैं विजय हजारे ओडीटी का जो मुकाबला खेला जाएगा कल के दिन बड़ौदा वर्सेस तमिलनाडु के बीच में, उसको लेकर डिटेल्स में बात कर लेंगे। एक बात ध्यान रखिएगा कि अभी जो हम बात करेंगे वो बस एक डेमो टीम होगा। फाइनल टीम में जो भी बदलाव होंगे, फाइनल अपडेट्स जो भी आएंगे, फाइनल न्यूज़ जो भी निकल के आएंगे, वो दोस्तों आपको सिर्फ और सिर्फ टेलीग्राम पे मिलेगा। टेलीग्राम पे जुड़ने के लिए आपको एक छोटा सा काम करना है, जाने हैं इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में और सबसे टॉप कमेंट में आपको दिख जाएंगे टेलीग्राम चैनल के लिंक, उसके ऊपर क्लिक करके आप लोग टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाइएगा, वो बहुत ही ज़रूरी है। ठीक है, अब आते हैं, बात कर लेते हैं विनिंग परसेंटेज की। विनिंग परसेंटेज की बात करें, तमिलनाडु की टीम चार में से तीन मैच विन करके पॉइंट्स टेबल में टॉप पे चल रही है। वहीं बड़ौदा की बात करेंगे तो चार में से सिर्फ एक मैच विन की है। सबसे बड़ी बात सामने निकलती निकल के आती है कि तमिलनाडु टीम को वो टीम हरा दी है जो सबसे कमजोर टीम थी टेबल में, पौंडीचेरी की टीम। इसीलिए कहते हैं जिंदगी में कभी घमंड नहीं करना चाहिए। रीजन क्या है कि तमिलनाडु ने अपने स्टार प्लेयर सबको भाई सब बेंच पे बैठा दिए, रेस्ट करवा दिए, कमजोर टीम है किसी को भी खिलवा देते हैं, दो तीन बड़े बड़े प्लेयर को चेंज करवाए और खामियाजा इनको भुगतना पड़ गया। डीएल मेथड से एक रन से एक रन या एक विकेट से हार गए थे। तो ये कहते हैं कि कभी भी आपको लगे कि आप वन साइडेड विन कर रहे हो, कुछ भी हो रहा है, जब तक आपके सामने डिसीजन ना आए आपको ज़्यादा उछलने की ज़रूरत नहीं है। बड़ौदा को लेकर बात कर लें, ये भाई साहब तो पहले से ही डूबे हुए हैं। सामने पौंडीचेरी टीम से एक मैच जीत के आ रहे हैं जहां पे ये चौरासी रन पे पौंडीचेरी को समेट दिए थे और वो पौंडीचेरी भी उनके पांच विकेट गिरा दिए थे। तो ओवरऑल इस मैच में टॉस का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल रहने वाला है और ये मैच आप लोग के लिए और भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा जब तमिलनाडु पहले बल्लेबाजी करेंगी, तो आप लोग के लिए ये मैच और भी खूबसूरत बन जाएगा। ठीक है, अगर बड़ौदा की पहले बल्लेबाजी आती है तो आप लोग ठीक ठाक इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, लेकिन उस कंडीशन आप लोग नॉर्मल इन्वेस्टमेंट ही करना। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि टॉस का इस मैच में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अब आइए हम बात करते हैं दोनों टीम ने जो प्रीवियस मैच खेले हैं उसको लेके। लेकिन मैं आपको रिकमेंड जरूर करूंगा कि आप लोग ज़रूर जाके दोनों टीम का जो चार चार मैच जो हुआ है उसको एक बार विजिट कर लेना कि भाई साहब कैसा कौन प्लेयर ने प्रदर्शन किया हुआ है और किस प्लेयर को जरूर ट्राई करना चाहिए। उससे पहले आइए कुछ बड़े प्लेयर को लेकर जान जाते हैं। कृणाल पांड्या लास्ट के 10 मैच में चार सौ नवासी रन इकसठ के एवरेज से इन्होंने रन किया हुआ है, तकरीबन इक्यानवे के स्ट्राइक रेट से। विष्णु सोलंकी लास्ट के 8 मैच में 440 रन 55 के एवरेज से रन किए हैं। अगर ये खेलते हैं तो मेरे लिए मस्ट पिक हो जाएगा। अभी तक ये नहीं खेल रहे हैं और इनका अभी तक स्क्वाड अनाउंस भी नहीं हुआ है, तो खेलेंगे तो मेरे लिए मस्ट पिक में से एक बन जाएगा। अस्सी के आसपास का स्ट्राइक रेट है। एन जगदीशन इस सीजन बिल्कुल इनके बल्ले से रन अभी तक निकला नहीं है।
कब निकल जाए ये कहना बेहद ही मुश्किल है। और दोस्तों टेक्निकल साउंडेड प्लेयर है, कभी भी आपको हंड्रेड करके दे सकता है। इसके अलावा शाहरुख खान, अगर यहाँ से तमिलनाडु, सॉरी दोस्तों तमिलनाडु ही है ना, जी हाँ दोस्तों, तमिलनाडु की अगर यहाँ से पहले बल्लेबाजी आती है, शाहरुख खान आपके लिए एमपी हो जाएंगे दोस्तों, वहाँ से मेंबर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट नहीं दोस्तों, मस्ट पिक हो जाएंगे, ठीक है। ये आप लोगों के लिए उस कंडीशन में मस्ट पिक हो जाएंगे। सामने की टीम की गेंदबाजी थोड़ी सी कमजोर दिख रही है तो शाहरुख खान चटके मारेंगे। अब गेंदबाजी में बात कर लेंगे तो बड़ौदा की तरफ से आतिश सेठ तगड़े प्लेयर हैं, बहुत प्रैक्टिस करके आ रहे हैं दोस्तों और पक्के हुए गेंदबाज हैं। हमेशा आपको या तो बैटिंग से कुछ कर देंगे या गेंदबाजी से विकेट लेके दे देंगे। सेम लेफ्ट हैंडेड गेंदबाज लुकमान मेरीवाला आपके लिए तगड़े पिक बन जाएंगे, नौ मैच चौदह विकेट। अगर सामने की टीम से बात करोगे तो सिलम बरसन, रघुपति सिलम बरसन आठ मैच में पंद्रह विकेट लेकर आ रहे हैं। एम सिद्धार्थ छह मैच में बारह विकेट लेके आ रहे हैं। यहीं पे संदीप वारियर लोग खेलते हैं। फिर यहाँ पे आपको वाशिंगटन सुंदर का नाम नहीं दिखेगा, फिर आपको यहाँ पे जो है आपको साई किशोर का नाम नहीं दिखेगा, क्योंकि दोस्तों वो लोग लगातार डोमेस्टिक खेल ही नहीं रहे हैं। आइए दोस्तों देखते हैं कि दोनों टीम ने जो है वो लास्ट के मैच कैसे खेल के आ रहे हैं। उससे पहले एक बात आप यहाँ पर जान लीजिएगा कि भाई साहब ये मैच खेला कहाँ जाएगा। ये मैच खेला जाएगा तिरुवनंतपुरम में, जहां आपको एक ऐसा पिच दिखेगा जो गेंदबाजी के मुफीद रहती है। और इंडियन डोमेस्टिक मैच में मैंने एक चीज़ और खास खास कर तौर पर देखा है कि आपको स्कोर नॉर्मली 250 के नीचे ही दिखेंगे या इसके आसपास दिखेंगे, 320 330 नॉर्मल केस में ही आपको देखने को मिलेंगे। इस बात को आप लोग और तरजीह दीजिएगा, स्पेशली जब बड़ौदा की पहले बल्लेबाजी आएगी तो आप ज़रूर कम स्कोर अनुमान करके चलिएगा। बड़ौदा लास्ट मैच में कर्नाटका के साथ खेल के आ रही है, जहां पे कैप्टन केदार देवधर 31 किए थे, आदित्य वाघमोर 27 रन, ए राजपूत 4, कुणाल पांड्या 24, बी पानिया 40 रन, ध्रुव पटेल 2, मितेश पटेल 15। यहाँ ध्यान दीजिएगा कि केदार देवधर विकेट कीपिंग नहीं कर रहे थे, पिछले मैच में विकेट कीपिंग कर रहे थे। यहाँ से एम पटेल, कार्तिक कखाड़े 6, ए सेठ पंद्रह, भार्गव भट्ट दो और लुकमान मेरीवाला किए हुए थे जीरो रन। बात करेंगे गेंदबाजी में, लुकमान मेरीवाला आठ ओवर इकतीस रन दो wicket zero wicket, Atit Seth सात ओवर तैंतीस run zero wicket, Krunal Pandya दस ओवर सत्ताईस रन एक विकेट, कार्तिक ककाड़े चार ओवर ग्यारह रन एक विकेट, भार्गव भट्ट नौ ओवर छत्तीस run zero wicket, Dhruv Patel एक ओवर छह run zero wicket. Death bowling को लेकर बात करें तो आपको लुकमान मेरीवाला और आतिश सेठ दिख जाएंगे गेंदबाजी करते हुए डेथ में। सामने की जो टीम होंगे तमिलनाडु, उनको लेकर बात करें भाई साहब, यही जो मैं आप लोगों को बोल रहा था, पौंडीचेरी जो थी ना एक रन से मैच को जीत गई थी, डीएल मेथड आ गया था दोस्तों। सबसे बड़ी लॉजिक देखिए, रेन कब आई, पहले तमिलनाडु बल्लेबाजी कर रही थी, रेन आ गई चौवालीस ओवर के बाद, तो मैच को शॉर्ट करके चौवालीस ओवर पे ही कंप्लीट कर दिया गया, जहां तमिलनाडु दो सौ चार की थी। अब पौंडीचेरी बल्लेबाजी करने आ गई, अब यहाँ पे देखो दोस्तों, मैं आपको समझाता हूँ क्या हुआ सिनेरियो। पौंडीचेरी पहले बल्लेबाजी करते हुए पच्चीस उनचास ओवर में खड़ा किए थे 225 रन, ठीक है। पचास ओवर का मैच था, रन आ गई थी, मैच आउट हो गया था, उनचास ओवर में खड़ा किए थे 225 रन। जब तमिलनाडु बल्लेबाजी करने के लिए आए तो इनको टारगेट दिया गया था उनचास ओवर में दो सौ उनतीस या दो सौ तीस रन के आसपास का, इसी के आसपास का टारगेट दिया गया था, फिर शॉर्ट करके 225 कर दिया गया, ठीक है। अब यहाँ पे जब तमिलनाडु बल्लेबाजी करने के लिए आए थे तो दोस्तों सबसे बड़ी लॉजिक यहाँ से निकल के आती है। इस मैच में लास्ट में कुछ हेर फेर हुआ था, मुझे अभी तक वो कंसेप्ट क्लियर करके समझ में अच्छे से आ नहीं रहा है। वहाँ पे क्या हुआ था कि जब तमिलनाडु को उनचास ओवर में 225 दिया गया था टारगेट, तो वहाँ पे क्या हुआ कि चौवालीस ओवर में 204 रन पे 9 विकेट गंवा दिए थे। फिर आ गई थी बारिश, जब बारिश आ गई तो रुकी नहीं, तो उस कंडीशन में तमिलनाडु को चौवालीस ओवर में दो सौ पाँच रन करने हो चाहिए थे, लेकिन ये लोग कितने किए थे 204 रन। उस बेसिस पे एक रन से जो है पौंडीचेरी टीम को विन दिया गया था। मुद्दे की बात आती है कि सबसे बड़े प्लेयर तमिलनाडु के हरि निष्णात की वापसी हुआ है, आपके लिए मैजिक में से one of the best game changer हो सकते हैं इस मैच में, जरूर ट्राई करना है आपको। इसके अलावा आप लोग देखिएगा यहाँ से हरि निष्णात उन्नीस, उसके अलावा एन जगदीशन 64, वाशिंगटन सुंदर 4, इंद्रजीत 4, कार्तिक लगातार स्कोर कर रहे हैं। और अगर तमिलनाडु पहले बल्लेबाजी करती है तो फिर कार्तिक आपके लिए अच्छे खासे पिक बन जाएंगे। इसके अलावा शाहरुख खान 8 किए हुए थे, जे कौशिक 1, शाहरुख खान भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। अगर तमिलनाडु की पहले बल्लेबाजी आती है तो ये 20-25 बॉल में अपना गेम चेंज करते नजर आ जाएंगे। साई किशोर 7, एम महमूद 17 रन। अगर तमिलनाडु की पहले बल्लेबाजी आती है तो एम महमूद भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। सिद्धार्थ 4, सिलम्बरसनम 0 रन। बात करेंगे गेंदबाजी में, यहाँ से सिलम्बरसनम 10 ओवर 48 रन 2 विकेट, एम सिद्धार्थ 10 ओवर 33 रन 1 विकेट, साई किशोर 10 ओवर 36 रन 1 विकेट, एम मोहम्मद 8 ओवर 45 रन 0 विकेट, वाशिंगटन सुंदर 10 ओवर 48 रन 5 विकेट और जे कौशिक 1 ओवर 5 रन 0 विकेट। डेथ बॉलिंग को लेकर बात करें तो आपको नजर आ जाएंगे सिलम्बरसनम, अगर संदीप वारियर खेलते हैं तो वो, उसके अलावा वाशिंगटन सुंदर और एम मोहम्मद, ठीक है, क्लियर हो गई। आप लोगों से मैं एक काम जरूर बोलूँगा करने के लिए कि आप लोग जाइएगा पुराना स्कोर बोर्ड जो भी इनके दोनों टीम के खेले गए होंगे उसको एक बार जाके विजिट जरूर कर लीजिएगा। अब आइए दोस्तों साथ में चलते हैं और टीम बनाते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं टीम्स में जाएंगे दोस्तों और विकेट की पीछे बात करेंगे तो एन जगदीशन कभी मैं नहीं बोलूँगा ड्रॉप करने के लिए। अगर विष्णु सोलंकी खेलते हैं तो आपके लिए टॉप पिक बन जाएंगे, जरूर ट्राई कीजिएगा। केदार देवधर भी आपके लिए अच्छे खासे पिक बनेंगे। इसके अलावा अगर तमिलनाडु की पहले बल्लेबाजी आती है तो दिनेश कार्तिक आपके लिए अच्छे खासे पिक बन के सामने आ जाएंगे। विकेट कीपिंग दिनेश कार्तिक कर रहे हैं और अभी टच में भी चल रहे हैं, लगातार 50 प्लस का स्कोर कर रहे हैं। बैटिंग में बात करेंगे तो आदित्य वाघमोड को ट्राई कर लो, इसके अलावा इंद्रजीत को ट्राई कर लो और शाहरुख खान तब आपके लिए बेहतर पिक बन जाएंगे जब इनकी पहले बल्लेबाजी आएंगी, ध्यान रखिएगा इस बात को। इसके अलावा मैंने यहाँ से ट्राई किया अपनी टीम में एच निशांत को, यहाँ से एच सुदर्शन खेलते हैं तो हम लोग इसको ट्राई कर लेंगे। उस कंडीशन में निशांत को बाहर बैठना पड़ेगा, लेकिन मुझे लगता नहीं है कि टीम निशांत को बाहर करेगी टीम में आने के बाद।
अब आइए हम बात करते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में। यहाँ से बाकी मान लो कोई बड़े प्लेयर अनएक्सपेक्टेड चेंजेस होते हैं, जैसे कि गांधी का वापसी होता है, सूर्य प्रकाश का वापसी होता है, सीधा राजू का वापसी होता है, तो उसका अपडेट्स मैं आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड करवा दूंगा, क्योंकि हम लोगों ने TNPL के सारे मैच खेले हैं तो मुझे ऐसे ही सब प्लेयर का स्टैट्स मालूम है। ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें, विजय शंकर फिलहाल खेल नहीं रहे, कृणाल पांड्या मस्ट पिक बन जाएंगे, वाशिंगटन सुंदर मस्ट पिक बन जाएंगे। इसके अलावा आतिथ सेठ या फिर दोस्तों आपको विकेट के पीछे केदार देवधर, इन दोनों में से किसी एक को ट्राई करना है। फिलहाल मैंने यहाँ से आतिथ सेठ को ट्राई किया हुआ है। बॉलिंग में बात कर लेंगे तो साई किशोर आपके लिए अच्छे पिक बन जाएंगे। इसके अलावा आपके लिए अच्छे पिक बन जाएंगे सिलम बरसरम और यहाँ से आपके लिए अच्छे पिक बन जाएंगे एम सिद्धार्थ। मैंने यहाँ से सात प्लेयर ट्राई कर लिया। अब आपको क्या करना है ध्यान से सुनिएगा। अगर यहाँ से बड़ौदा की पहले गेंदबाजी आती है तो आप लुकमन मेडीवाला को ट्राई कर सकते हो। फिलहाल मैंने अपना दरियादिल केदार देवधर को लेके दिखाया है। टीम Preview को लेकर बात करें तो मैंने विकेट के पीछे केदार देवधर, जगदीशन दोनों को लिया हुआ है। उसके अलावा बैटिंग में आदित्य वाघमोड को लिया हुआ है, उसके अलावा बी इंद्रजीत, हरि निशांत को मैंने ट्राई किए हैं। बॉलिंग से मैंने लिए साई किशोर, सीलम बरसम और एम सिद्धार्थ को। ऑलराउंडर से मैंने लिए आतिथ सेठ, वाशिंगटन सुंदर और कुणाल पांड्या को। अब दोस्तों बात करेंगे कि अगर आप लोगों ने वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई सब कर लो, ये दो काम तो आज ज़रूरी है कर लेने का। और कैप्टन वीसी जो जीएल में आपको ट्राई करने हैं, मैं पांच प्लेयर का नाम बोलूँगा जिसको आपस में रोटेट करने हैं, जिसके बाद आपके 20 टीम बनेंगे। पांच प्लेयर को आपस में जब रोटेट करोगे, मैंने उसका जीएल वीडियो आप लोग को ऑलरेडी दे रखे हैं, उस पैटर्न पे आपको पांच प्लेयर मैं बता रहा हूँ। पहला प्लेयर का नाम मैं बोलूँगा यहाँ से वाशिंगटन सुंदर, टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी कर रहे हैं और स्ट्रॉन्ग टीम के गेंदबाज प्लस वन या टू या थ्री डाउन तक बैटिंग करने आ जाएंगे, आपके लिए पहला पिक बन जाएंगे। दूसरा कुणाल पांड्या, तीसरा मैं जिसका नाम लूंगा वो है दोस्तों यहाँ से एन जगदीशन, चौथा आतिथ सेठ और पांचवा मैं एच निशांत को लेकर बोलूंगा। अगर ये खेलते हैं तो जरूर आप लोग इसको कैप्टन बीसी ट्राई कर सकते हो। अगर आप यहाँ से आतिथ सेठ को ट्राई ना करना चाहो तो यहाँ से आर साई किशोर को ट्राई कर लेना, बहुत बड़े डिफरेंशियल पिक आपके लिए कैप्टन वीसी के रूप में उभर के सामने आ सकते हैं। फिलहाल मैंने स्मॉल लीग में कैप्टनसी दिया हुआ है वाशिंगटन सुंदर को और वीसी मैंने दिया हुआ है यहाँ से आतिथ सेठ को, और इस टीम को मैं सेव कर लेता हूँ सभी एप्लीकेशन के लिए। लेकिन ध्यान से सुनिएगा एक बात को, अगर इस मैच में आप स्पोर्ट्सी प्लस इलेवन चैलेंजर्स पे खेलते हो तो वहाँ पे इन्वेस्टमेंट हाई करना है। आफ्टर टॉस मैं उसका लॉजिक बताऊंगा। अगर यहाँ से कर्नाटका कर्नाटका के साथ पता नहीं इतना मैच कवर कर लिया होना कि सभी मैच में कर्नाटका टीम ही यहाँ आ जाती है। तमिलनाडु की गेंदबाजी करने जाती है तो हम इस दोनों को यहाँ से ड्रॉप करके एक गेंदबाज लेंगे यहाँ से तमिलनाडु का, जो भी पांचवें गेंदबाजी के तौर पे खेलेगा वो इंद्रजीत की जगह पे, और हो सकता है आदित्य वाघमोड के जगह पे मैं ट्राई कर लूँ एक गेंदबाज को, लुकमान मेडीवाला को। तो वो सब टॉस के बाद हम सिनेरियो देखेंगे, लेकिन अभी मैं बोलूँगा कि आप जहाँ कहीं भी खेलोगे सेम टीम के साथ कंटेस्ट ज्वाइन करके रख लेना। बाकी आफ्टर टॉस हम लोग मिलेंगे टेलीग्राम पे, आप लोग को फाइनल अपडेट्स मिल जाएगा, ठीक है। बाकी उम्मीद करते हैं आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब दबा के कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए, और जैसे ही मैच एक्सचेंज ट्वेंटी टू पे शो कर देगा मैं अपना पिक भी आप लोगों को टेलीग्राम पे प्रोवाइड करवाने का कोशिश करूंगा।